Students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपने worksheet number 26 science subject के बेटा 10th class के लिए आपकी वर्कशीट है, ठीक है, 2 तारीख की है और ओके। तो इसमें बेटा हम जो हमारा जैव परक्रम चैप्टर चला हुआ है उसके बारे में पढ़ेंगे। लेकिन मैं बता दूं बेटा हमने अभी तक 10th class के अपने 4 चैप्टर कंप्लीट कर लिया, मतलब कि इसको इंक्लूड करके जैव परक्रम को, ठीक है। कौन सा फर्स्ट कर लिया है, सेकंड अम्ल अपसार वाला कर लिया, ठीक है, फर्स्ट था रासायनिक अभिक्रिया वाला, और थर्ड बेटा हमने किया है विद्युत वाला, ठीक है, और फोर्थ हमारा जो चल रहा है बेटा जैव परक्रम। तो हमने 4 चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं। तो आपको इन चारों चैप्टर से हर कोई डाउट जो है आपके क्लियर होने चाहिए और अच्छे से जितना भी हमने पढ़ा है वर्कशीट में वो वो टॉपिक तो एटलीस्ट आपको अच्छे से समझ आने चाहिए, ठीक है। और कोई डाउट होता है तो आप उनको क्लियर करो, क्योंकि ये जो चैप्टर इसके थ्रू हो रहे हैं बेटा ये कन्फर्म है कि आपके कभी भी पेपर होते हैं तो उसमें आएंगे ही आएंगे, ठीक है। तो आपको इनके इनको अच्छे से तैयारी करनी है, ठीक है। और हमने जो जैव प्रक्रम पढ़ा है बेटा, उस जैव प्रक्रम में हमने सबसे पहले क्या पढ़ा था? जैव प्रक्रम में हम पढ़ते क्या हैं? तो हम पढ़ रहे हैं कि जो हमारी जैविक प्रक्रियाएं होती हैं जो जीवित रहने के लिए कोई भी जीवित प्राणी करता है, ठीक है, उसमें क्या हो गई, सबसे पहले हमने पढ़ा था पोषण के बारे में, ठीक है। मैं ब्रीफ में तुम्हें इसलिए बता रही हूँ ताकि तुम्हारा सारा समअप हो जाए और तुम्हें पता चल जाए कि तुम कर क्या रहे हो, ठीक है। कुछ बच्चों को डाउट होता है पता नहीं हम ये वर्कशीट क्यों कर रहे हैं, ओके। तो ये पोषण वाला पोषण पढ़ा हमने कि पोषण होता कैसे है, मतलब कि पोषण पढ़ा कि पोषण जीवों में कैसे होता है, ये एक प्रक्रम है, ठीक है। हमने पढ़ लिया दो तरीके का पोषण होता है, ठीक है, जो कि क्या होता है, एक तो जिसमें खुद खाना बनाते हैं वो, ठीक है, स्वपोषी, और दूसरा विषमपोषी पोषण, ओके। हमने ये पढ़ लिया। दूसरा फिर हमने पढ़ा जो हमारा पोषण हम हमारा हुआ उसका पाचन कैसे हुआ, ठीक है, तो वो हमने मानव के अंदर पढ़ा, ठीक है, मानव के अंदर पाचन पढ़ा, ओके, तो पाचन तंत्र में पढ़ लिया। फिर हमने बेटा दूसरा जो जैव जैव प्रक्रम था अपना वो क्या था, श्वसन पढ़ा, ठीक है। कल ही हमने पढ़ा था श्वसन के बारे में। तो श्वसन जो प्रक्रम था उसमें क्या होता है हमने ये पढ़ लिया। आज हम पढ़ेंगे उसी को मानव श्वसन तंत्र पढ़ेंगे कि मानव में श्वसन जो होता है वो किस तरीके से होता है, ओके। तो चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। उम्मीद करती हूँ आपको थोड़ा सा क्लियर हो गया होगा कि आप सब क्या पढ़ रहे हो और क्या समझ रहे हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हिंदी मीडियम के बेटा, इंग्लिश मीडियम की अलग से बनेगी तो उसको देख लेना, ओके। मानव श्वसन तंत्र क्या है बेटा, तो श्वसन से रिलेटेड है, ठीक है। तो जो हम सब श्वास लेते हैं वो किस तरीके से होता है और किस मतलब कि कौन कौन से अंग या कौन कौन से मतलब कि उसमें ऊतक होते हैं, ये ये सब काम करते हैं, ठीक है। तो यह वह अंग प्रणाली है। और बेटा टॉपिक अच्छे से समझा करो तभी आपको क्लियर हो पाएगा। अभी आप अगर सोचोगे कि हम सिर्फ क्वेश्चंस कर लेते हैं तो आज तो आप कर लोगे, लेकिन पेपर में फिर आपको ये बहुत बड़ा लॉस करेगा, ठीक है। और वैसे भी 10th class है तो इसलिए सीरियस होकर आप समझा करो टॉपिक को, ठीक है। आज थोड़ा सा टाइम दोगे आपकी लाइफ के लिए बहुत बड़ा टाइम होगा ये, ठीक है, जो आप दे रहे हो और समझ रहे हो, खुद से भी पढ़ा करो, ओके।
यह वह अंग प्रणाली है जिसमें ऊर्जा की आवश्यकता को, आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए ऑक्सीजन का लेना और कार्बन डाइऑक्साइड का छोड़ना शामिल है, ठीक है। तो हमने पढ़ा ही था बेटा श्वसन प्रक्रिया में क्या होता है कि हम सांस लेते हैं तो क्या लेते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं, और जब सांस छोड़ते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हैं, ठीक है। तो ये दोनों जो होती हैं बेटा गैसेज, ये ज़रूरी होती हैं इसके लिए, ठीक है। और ये एक अंग प्रणाली है, मतलब कि इसमें काफ़ी सारे अंग जो हैं एक साथ मिलकर कार्य करते हैं, ठीक है, इस श्वसन तंत्र में जो अंग होते हैं, ओके। और ये क्या करते हैं, हमारी ऊर्जा की आवश्यकता की पूर्ति करते हैं। और कैसे करते हैं बेटा, तो वही हम पढ़ेंगे। यहाँ पर आपको जितने भी अंग इसमें मतलब कि प्रयोग में आ रहे हैं इस श्वसन तंत्र के अंदर या श्वसन प्रणाली के अंदर, वो सब दिखाए गए हैं। तो सबसे पहले क्या है बेटा, अंग भी हैं और उसके कार्य बताए गए हैं। सबसे पहला है नाक। तो सबसे पहले हम श्वास कहाँ से लेते हैं, नाक से लेते हैं, ठीक है। बाहरी नथुने का एक जोड़ा होता है नाक, ठीक है। छोटे बालों के रोग, छोटे बालों के रोम नासिका के आंतरिक भाग को ढकते हैं, ठीक है। तो बेटा क्या होता है कि जो नाक होती है उसमें छोटे छोटे से रुएं होते हैं, ठीक है, रोम होते हैं नासिका में, जिनको रोम नासिका मतलब कि छोटे बाल बोल देते हैं, वो क्या करते हैं और भारी रोगाणुओं से शरीर की रक्षा करते हैं। तो ये एक मतलब कि जो उसका आंतरिक भाग होता है नासिका का, उसको ढक लेते हैं, ठीक है। और क्या करते हैं, जैसे भी हम वायु लेते हैं बेटा तो उसमें धूलकण भी होते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, तो ये उनको क्या करते हैं, फिल्टर करने का कार्य करते हैं, छानने का कार्य करते हैं जो हमने वायु ली, ठीक है, उसको शुद्ध करने के लिए। और फिर वो शुद्ध जो स्वच्छ हवा होती है उसको अंदर भेजते हैं, ठीक है। और सांस लेते वक्त हवा की अतिरिक्त आर्द्रता प्रदान करते हैं। और बेटा दूसरा कार्य क्या करते हैं, नासिका में जो ये बाल मतलब कि नासिका में जो बाल थे बेटा, इन्होंने तो क्या किया, जो मतलब गंदगी थी उसको बाहर रोकने की कोशिश की, ठीक है। और जो एक बेटा फ्लूइड होता है, द्रव होता है, जैसे इंग्लिश में उसको मक्कस बोल देते हैं, ठीक है, श्लेष्मा बोल लो आप, ठीक है, हिंदी में उसको श्लेष्मा बोलते हैं। तो वो होता है नासिका के अंदर, जो क्या करता है, इसको नमी प्रदान करता है वायु को, ठीक है, जो हमारी मतलब कि ना, नासिका के द्वारा प्रवेश करती है। ये तो नाक थी बेटा, ठीक है। दूसरा है स्वर यंत्र, ठीक है। अब स्वर यंत्र क्या है बेटा, तो स्वर यंत्र है, इसे एडम एप्पल या वॉइस बॉक्स भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये आप देख रहे होंगे यहाँ पर, यहाँ पर होता है बेटा, ठीक है। तो वो ये स्वर यंत्र क्या होता है, जैसे अब हम बोल रहे हैं तो हम बोल पा रहे हैं, वो किस लिए कैसे बोल पा रहे हैं, तो हमारे अंदर जो होते हैं बेटा कुछ वॉइस बॉक्स होते हैं, ठीक है, जिसके अंदर वोकल कॉर्ड्स होते हैं, जो आपस में जैसे हम बोलते हैं तो वो आपस में क्या होते हैं, कंपन करते हैं, वाइब्रेशन करते हैं, जिसकी वजह से वो साउंड प्रोड्यूस होती है, ठीक है। तो उसी को स्वर यंत्र बोला गया है। इसे एडम एप्पल या वॉइस बॉक्स भी कहा जाता है, ठीक है। और ये एडम एप्पल जो होता है बेटा, आप यहाँ पे देख रहे होंगे ये, ठीक है, थोड़ा सा मोटा हिस्सा होता है, जब आप देखते होंगे जैसे कि जेंट्स होते हैं उनमें होता है बेटा, ठीक है, मतलब कि लेडीज़ में नहीं होता, जेंट्स में होता है, ये जो अलग से बाहर से दिखता है हमें कंठ में, ठीक है। यह वह हिस्सा है जो खाद्य कणों को निगलने के दौरान उठता और गिरता है, ठीक है। तो ये बेटा जो स्वर यंत्र है, जब हम खाना खाते तो तुम देखो निगलते हो तो तुम्हें दिखता है यहाँ से ऊपर उठता हुआ और नीचे बैठता हुआ, ठीक है। जब तुम कोई चीज़ निगलोगे तो तुम देखना, ओके। फिर बेटा आता है ग्रसनी, ओके। तो फिर उसके बाद क्या आता है, ग्रसनी। देखो नासा द्वार थे, नासा द्वार से क्या हुआ, वायु प्रवेश की, वायु कहाँ पर गई, यहाँ पर एडम एप्पल होते हैं उसके थ्रू, मतलब कि जब हम बोलते हैं वो वायु के द्वारा वो क्या करते हैं, वाइब्रेट करते हैं, ठीक है। और बाकी जो वायु होती है बेटा वो कहाँ जाती है, हमारे फेफड़ों में जाती है, ठीक है, वही हम पढ़ रहे हैं। तो ग्रसनी से होते हुए जाती है। ग्रसनी क्या होती है बेटा, नाक कक्ष ग्रसनी के रूप में एक विस्तृत खोखले स्थान में खुलता है, ठीक है। तो ये जो नाक से बेटा वायु गई वो कहाँ खुलती है, ग्रसनी में खुलती है। ग्रसनी क्या है, एक खोखला स्थान है, ठीक है। यह हवा और भोजन दोनों के लिए एक आम रास्ता है, मतलब कि ये जो यहाँ पर ये वाला हिस्सा होता है बेटा, जैसे तुम देखो कि दो रोड होते हैं, ठीक है, ये आगे जाके क्या होता है, ये दो रोड में पार्ट मतलब कि पार्टीशन हो जाता है, ओके। इस तरीके से कोई रोड आ रही है तो इस तरह, तो ऐसे ही बेटा नाक से क्या होता है, नाक से जो वायु आ रही है वो एक ग्रसनी से जाती है, ठीक है। यहाँ से मुख से भी क्या होता है, मुख से खाना जाता है उस ग्रसनी में, नाक से वायु जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या है, कॉमन रोड है, आम रास्ता है, मतलब कि एक ही रास्ता है जहाँ से वायु भी जा रही है और खाना भी जा रहा है, ठीक है। तो ये ग्रसनी है, ओके। यह खाद्य कणों को वायु नली में प्रवेश होने से रोकने का कार्य करती है। और बेटा क्या होता है, अब ग्रसनी में क्या होता है, जो खाना और वायु एक साथ जाते हैं तो ये इसको रोकने का कार्य भी करना पड़ेगा ताकि एक साथ मिक्स ना हो जाए, फेफड़ों में खाना ना चला जाए और क्या होता है हमारे अमाशय के अंदर वायु ना चली जाए, ओके। तो उपकंठक एक लोचदार उपस्थि हो, उपास्थि होती है, ठीक है। तो ऐसा होने से रोकने के लिए बेटा एक उपास्थि होती है, ठीक है, जिसका नाम क्या है, उपकंठ। ये दिखाया गया आपको, ठीक है, यहाँ पर कंठ दिखाया गया, उपकंठ होता है, मतलब एक तरीके से वो ढक्कन का कार्य करता है। जैसे अब ये था, ठीक है बेटा, यहाँ से क्या हो रहा था, इधर से खाना आ रहा है और इधर से क्या आ रही है, वायु आ रही है, तो दोनों चीज़ें आ रही हैं, तो इनके बीच में यहाँ पर फिर से पार्टीशन हो जाता है। बस यहाँ पर ये एक एक मतलब कि एक रास्ता होता है, यहाँ से भी अलग होती है और आगे जाके भी अलग हो जाती है। कैसे कि यहाँ से तो ये मान लो खाने की नली है और ये क्या है बेटा, वायु की नली है, ठीक है, इस तरीके से होती है। तो जब वायु आती है तो यहाँ पर बेटा एक ढक्कन टाइप का होता है जिसको हम बोलते हैं उपकंठ। तो जब वायु आती है तो बेटा ये इसको ढक लेता है, मतलब कि खाने की नली को ढक लेता है, और जब खाना आता है तो वायु की नली को ढक लेता है, ठीक है। तो मतलब इस तरीके से ये क्या करता है, एक तरफ ढक लेता है। और अगर हम, तुम देखते होंगे जब हम बोलते भी और खांसते भी, मतलब कि खाते भी और बोलते भी एक साथ हैं, तो क्या होता है, हमें धसका लग जाता है, ठीक है। तो क्या होता है, वो हमारी वायु नलिका में चला जाता है खाना, इसलिए बोला जाता है कि हमें मतलब कि खाते वक्त बोलना नहीं चाहिए, ठीक है, एक ही काम करना चाहिए, इसलिए हमें वो धसका उठता है, ओके। तो ये उपकंठ करता है, ठीक है। उपकंठ एक लोचदार उपास्थि है जो स्वर यंत्र और अन्न की नली के बीच एक स्विच के रूप में, स्विच मतलब बेटा कि एक बार ये इधर होता है और एक बार जैसे कि ऑन ऑफ का स्विच होता है, ठीक है। तो इसी तरीके से एक बार एक चीज़ को ढकता है, एक नली को ढकता है, एक बार दूसरी नली को ढकता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है, श्वास नली। तो श्वास नली क्या है बेटा, श्वास नली स्वर यंत्र के नीचे होते हुए गर्दन से, गर्दन के नीचे तक जाती है, ठीक है। तो जो श्वास नली है बेटा, यहाँ पर देखो डायग्राम में दिखाई गई है, ये हमारी श्वास नली है जो इतनी दिख रही है, ठीक है। ये श्वास नली क्या होती है, स्वर यंत्र, यहाँ पे स्वर यंत्र है, ठीक है, यहाँ पे यहीं पे है, स्वर यंत्र के नीचे से होते हुए गर्दन तक जाती है, मतलब नीचे तक जाती है, ठीक है। और वायु नली की दीवार सी आकार की होती है। अब तुम देख रहे होंगे बेटा, तुम यहाँ पर ये तुम्हें छोटे छोटे से बॉक्स दिख रहे हैं ऐसे, ठीक है, ये जो बॉक्स ये सी के आकार के होते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? ये इसको पिचकने से रोकते हैं। अब पिचकने से कैसे रोकेंगे, मतलब जब देखो इसमें से वायु अंदर जा रही है तो क्या होता है, ये फूल जाती है, कोई चीज़ अंदर जा रही है, जैसे तुम गुब्बारा फुलाते हो, ठीक है। लेकिन जब वायु निकलती है बाहर तो क्या होता है, वायु निकलने की वजह से ये पिचक सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर इसकी दीवारें इस तरीके की बनाई गई हैं छोटी छोटी कि ये पिचकते नहीं हैं, ये इसको पिचकने से रोकती हैं, ठीक है। ये उपास्थि होती हैं जो क्या होती है, ना तो ज़्यादा टाइट होती है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट होती हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है बेटा, श्वसनी। अब श्वसनी तुम डायग्राम में देखो, श्वसनी कहाँ पर है, ये तो श्वास नली थी, ये श्वास नली आगे जाकर किस में बदल गई बेटा, दो उसमें बदल गई श्वसनी में, ठीक है। एक इस फेफड़े में गई और एक इस फेफड़े में गई, ठीक है। तो अब ये श्वसनी क्या है बेटा, तो श्वसनी दो नलियों में विभाजित होती है, ठीक है। आगे हमने देखा श्वास नली दो नलियों में विभाजित हो गई, जिन्हें श्वसनी कहा जाता है, ठीक है, जो प्रत्येक फेफड़े में प्रवेश करती है। अब श्वसनी द्वितीय और तृतीय श्रेणी के श्रेणी और बाद में श्वसन श्वसनिकाओं में विभाजित होती है, ठीक है। अब तुम ये देख रहे हो द्वितीय और तृतीय का मतलब क्या है, तो तुमने ये देखा होगा बेटा, जैसे शाखाएं होती है पेड़ की, एक शाखा से दूसरी निकल गई, दूसरी से तीसरी निकल गई, इस तरीके से ये मतलब कि इसको द्वितीय तृतीय ये नाम दे दिया गया, ठीक है। और ऐसे करते करते ये बहुत छोटे छोटे उस मतलब कि हिस्सों में हो गई, तो जो आगे थे उसमें और छोटे छोटे हिस्से हो गए एक के अंदर, तो जो ये हिस्से हुए इनको क्या बोला गया बेटा, श्वसनिका, ठीक है। इन हिस्सों को बोल दिया गया श्वसनिका, जो तुम ये देख रहे हो छोटे से, इनको बोला जा रहा है श्वसनिका। और ये इन श्वसनिकाओं के बेटा जो कॉर्नर होते हैं, ठीक है, ये श्वसनिका है, ठीक है। इस श्वसनिका के बेटा यहाँ पर जो एंड पॉइंट होते हैं, जो अंत में, ये क्या होती है, कूपिका होती है, ठीक है। अब ये कूपिका क्या होती है वो हम पढ़ेंगे। तो जो आगे कूपिकाओं में विभाजित हो जाती है, ठीक है, ये श्वसनी थी जो, ये फिर से क्या हो गई, विभाजित हो गई कूपिकाओं में अलग अलग तरीके की, ठीक है। कूपिका एक पतली दीवारों और एकल सेल से बनी हुई गुब्बारे जैसी संरचना होती है, ठीक है। तो कूपिका क्या होती है, कूपिका एक पतली दीवार और एकल सेल से बनी हुई, ठीक है। एकल सेल मतलब जो कोशिका होती है, एक कोशिका, एक कोशिका से बनी हुई गुब्बारे जैसी सूक्ष्म संरचनाएं होती हैं जो वायु से भरी रहती हैं। तो इनके अंदर क्या होता है बेटा, वायु भरी रहती है। जो हम श्वास लेते हैं तो जो वायु हमारे शरीर में प्रवेश करती है वो इनके अंदर भर जाती है, ठीक है। अब उसके बाद ये कहाँ पर होती है कूपिका, फेफड़ों में। तो फेफड़ों में क्या होता है बेटा, मनुष्यों में श्वसन का मुख्य केंद्र क्या है, फेफड़े हैं। ये छाती की वक्षीय गुहा में रीढ़ रीढ़ की हड्डी के पास और हृदय के दोनों ओर स्थित होते हैं, ठीक है। तो ये मुख्य केंद्र होते हैं बेटा। और ये क्या होते हैं, जो हमारी वक्षीय गुहा होती है, रीढ़ की हड्डी, देखो यहाँ पर डायग्राम में देखो तो यहाँ पर तुम देख रहे होंगे, ठीक है, ये क्या है, वक्ष गुहा है, ठीक है। ये हिस्सा क्या बोला जाता है, वक्ष गुहा बोला जाता है। इसके पीछे रीढ़ की हड्डी होती है, ठीक है। तो रीढ़ की हड्डी के आगे का जो हिस्सा होता है ये वक्षीय गुहा होता है, जिसमें एक कौन, फेफड़े स्थित होते हैं, ठीक है। और, और क्या होता है, ये बड़े और स्पंजी अंगों का एक जोड़ा होता है। और ये क्या होता है बेटा, एक तरीके के बड़े और स्पंजी अंगों का एक जोड़ा होता है, मतलब कि जैसे फूलता भी है ये, ठीक है, और फिर नीचे की तरफ बैठता है, तो एक तरीके से स्पंज ऐसे ही करता है, जब पानी उसमें भर जाता है तो वो क्या हो जाता है, फूल जाता है, जब उसका पानी निकल जाता है तो फिर से वो छोटा हो जाता है, ठीक है। तो जो मुख्य रूप से रक्त और वायु के बीच गैसों के आदान प्रदान में शामिल है, ठीक है। और ये गैसों के आदान प्रदान में किसके बीच, रक्त, ठीक है, जो मुख्य रूप से रक्त और वायु के बीच जो गैसें होती हैं उनके आदान प्रदान में शामिल होता है। बाएं फेफड़े की तुलना में दायां फेफड़ा काफ़ी बड़ा और भारी होता है, ठीक है। तो बायां फेफड़ा मतलब बेटा उल्टा, ठीक है, तो ये वाला जो है उल्टा है, ओके, और ये वाला सीधा है, ठीक है। तो दायां ये है और बायां ये, तो बायां फेफड़े की तुलना में जो दायां फेफड़ा होता है वो क्या होता है बेटा, भारी भी होता है और बड़ा भी होता है, ठीक है, ये याद रखना। और ये पसलियाँ यहाँ पर तुम्हें दिखाई गई हैं और अलग अलग रंग भी, मतलब कि अलग अलग जो अंग हैं वो भी दिखाए गए हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर तुम्हें कुछ दिखाया गया है बेटा, जो प्रोसेस होती है सांस लेने की और सांस छोड़ने की, तो उसमें क्या-क्या बदलाव आते हैं हमारे शरीर में। जब हम सांस लेते हैं तो वक्षीय गुहा फैलती है, ठीक है। सांस लेते हैं तो बेटा क्या होता है, तो वायु हमारे शरीर में प्रवेश करती है तो उससे क्या होता है, आयतन बढ़ता है, जैसे गुब्बारे का बढ़ता है बढ़ता है, ठीक है। सांस छोड़ते वक्त वो वायु बाहर निकल जाती है, जिससे क्या हो जाती है, ये सिकुड़ जाती है वक्षीय गुहा, ठीक है। फिर पसलियाँ ऊपर उठती है और सांस लेते वक्त क्या होता है बेटा, जो पसलियाँ हैं वो ऊपर की तरफ उठती हैं। तुम इसको सांस लेके देखोगे तो तुम्हें समझ आ जाएगी एक एक चीज़, और वैसे तुम सेवन्थ में भी पढ़ चुके होंगे इसको। पसलियाँ नीचे की ओर बढ़ती हैं और सांस छोड़ते हैं तो बेटा फिर से पसलियाँ नीचे की तरफ बैठ जाती है। क्यों? क्योंकि क्या होता है बेटा, जो फेफड़ों में वायु भरी हुई थी वो निकल गई, ठीक है, तो इससे वो क्या हो गया, नीचे की तरफ बैठ गई। और डायाफ्राम आकार में सपाट होता है, ठीक है। जब बेटा सांस लेते हैं तो यहाँ पे देखो ये डायाफ्राम होता है, ठीक है, ये वाला डायाफ्राम है, ओके, और ये पसलियाँ हैं। जब सांस लेते तो ये पसलियाँ ऊपर की तरफ उठ जाती हैं, ठीक है, क्योंकि वायु भर जाती है फेफड़ों में। और जो डायाफ्राम होता है बेटा ये भी नीचे की तरफ हो जाता है, मतलब ऐसे सपाट हो जाता है, इसमें भी वायु भरने के कारण, ठीक है। और जब छोड़ते हैं तो फिर से ये ऊपर की तरफ चला जाता है डायाफ्राम, और पसलियाँ क्या होती है बेटा, नीचे की तरफ बैठ जाती हैं, ठीक है। ये ध्यान रखना है, ऊपर नीचे का मतलब है क्या। फेफड़ों का आयतन बढ़ जाता है, क्योंकि बेटा वायु शरीर के अंदर प्रवेश की तो सांस लेते वक्त फेफड़ों का आयतन बढ़ जाता है, लेकिन जब हम सांस छोड़ते हैं तो क्या होता है, फेफड़ों का आयतन कम हो जाता है, ओके। और हवा फेफड़ों में प्रवेश करती है, ठीक है, और इसमें हवा फेफड़ों से बाहर निकल जाती है जब हम सांस छोड़ते हैं, ठीक है। तो ये थे आपकी आज की वर्कशीट। अब कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं। जो फर्स्ट क्या दिया गया है बेटा कि कूपिका क्या, कूपिका का क्या कार्य है, ठीक है। तो कूपिका क्या कार्य है हमने अभी पढ़ा बेटा। तो कूपिका हृदय व रुधिर वाहिकाओं के बीच गैसों के विनिमय के लिए सतह प्रदान करती है, ठीक है। तो जो वो गुब्बारे की तरह फूली होती है बेटा, वो क्या देती है, एक सतह प्रदान करती है, जहाँ पे कूपिका के अंदर क्या होती है, दीवारों में बहुत सी रुधिर वाहिकाएं होती हैं, ठीक है, जिनमें रक्त बहता है। तो देखो कूपिका में क्या हो गई, वायु भर गई और रुधिर वाहिकाएं होती हैं कूपिका में, दीवारों में उसकी, तो इन दोनों के बीच क्या होता है, गैसों का आदान प्रदान होता है, ठीक है।
तो गैसों का आदान प्रदान करती है कूपिका। अब बेटा क्या है, गैसीय विनिमय किस स्थान पर होता है? तो बेटा गैसीय विनिमय किस स्थान पर होता है, हमने अभी पढ़ा था कि कूपिका के बारे में। तो गैसीय विनिमय हृदय में स्थित कूपिका में होता है, ठीक है। तो कूपिका कहाँ पर स्थित है? हृदय में स्थित है। तो आप फेफड़े भी लिख सॉरी बेटा हृदय नहीं है, ये फेफड़े है, ये गलती से लिख दिया मैंने, यहाँ पर आप फेफड़े लिखोगे, ओके। तो गैसीय विनिमय फेफड़े में स्थित कूपिका में होता है, ओके, ये सही कर लेना बेटा, ओके, सॉरी फॉर डैट। तो ये याद रखना, जो फेफ कूपिका होती है वो फेफड़ों के अंदर होती है और फेफड़ों में भी कह सकते हैं हम और कूपिका में भी कह सकते हैं कि गैसीय विनिमय होता है। थर्ड क्वेश्चन क्या है बेटा कि सांस लेने तथा सांस छोड़ने की प्रक्रिया के बीच अंतर स्पष्ट करो। हमने अभी ऊपर पढ़ी है बेटा सांस लेने और सांस छोड़ने की प्रक्रिया, ठीक है, ये वाली, आप ये सारे पॉइंट्स यहाँ पर लिख दोगे इसमें, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा कि मानव श्वसन प्रणाली का नामांकित चित्र बनाइए। तो चित्र भी बेटा यहाँ पर दिखा, दिखाया गया है, तो आप ये बना दोगे, ठीक है, अच्छे से देख लो आप इसको। तो इस तरीके से आपको बनाना है, ये आपकी बुक में भी मिल जाएगा, ओके, आप बुक देखोगे तो। अब नेक्स्ट है बेटा, सांस लेने और सांस छोड़ने के दौरान अपने उदर की गति को ध्यान में देखिए और महसूस कीजिए और आप, आपके अवलोकन के पीछे का क्या कारण हो सकता है, मतलब जो आप बताओगे वो ऐसा क्यों बता रहे हो वो भी बताना है। तो बेटा क्या लिखोगे आप, आप महसूस करके देखना खुद से जब सांस लेते हो तो सांस ले से लेते वक्त उदर की गति ऊपर की तरफ होती है, मतलब कि क्या होता है बाहर की तरफ, या तो ऊपर की तरफ कहो या बाहर की तरफ होते ही, मतलब फूल जाता है एक तरीके से, क्योंकि सांस लेते वक्त वायु शरीर में प्रवेश करती है, ठीक है, जिससे क्या होता है डायफ्राम का आयतन बढ़ जाता है और वो नीचे की तरफ गति करता है, हमने अभी देखा था, ठीक है। तो नीचे की तरफ गति करता है तो बेटा नीचे हमारा क्या आमाशय मतलब कि उदर है, तो उदर में क्या होता है उदर फूल जाता है, ऊपर की तरफ उठ जाता है, ठीक है। सांस छोड़ते वक्त उदर की गति नीचे की तरफ होती है और अंदर की तरफ होती है, क्यों? क्योंकि सांस छोड़ते वक्त वायु शरीर से बाहर निकल जाती है, जिससे क्या होता है डायफ्राम का आयतन कम हो जाता है, ठीक है। तो बाहर निकल गई तो वो ऊपर की तरफ उठ जाता है डायफ्राम, ठीक है, और उधर क्या आ जाएगा, उधर की गति नीचे की तरफ हो जाएगी, ठीक है, उद मतलब कि नीचे की तरफ है, डायफ्राम क्या ऊपर की तरफ गति करता है और जो होगी मतलब कि उधर वो नीचे की तरफ आ जाएगा, ठीक है। तो ये आप क्वेश्चन में अपना पूरा आंसर लिख देना। ये आपकी आज की वर्कशीट थी, उम्मीद करती हूँ बेटा आपको समझ आई होगी, थोड़ी सी कंफ्यूजिंग सी भी है लेकिन आप अच्छे से समझो, समझ आ जाएगी, ओके। तो इस वीडियो में बेटा इतना ही, अपना नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.